News Nasha, आदत हर खबर की।
लोकसभा चुनाव 2024 में BJP को पिछले आम चुनावों की अपेक्षा भारी नुकसान उठाना पड़ा है। इससे पार्टी के कार्यकर्ता ही नहीं, नेताओं को भी मनोबल गिरा है। चुनाव परिणाम के बाद से UP से लेकर दिल्ली तक मंथन का दौर चल रहा है। इसी कड़ी में BJP के एक विधायक ने पार्टी आलाकमान को आईना दिखाते हुए सियासत में भूचाल मचा देने वाला बयान दिया है। जौनपुर की बदलापुर सीट से BJP विधायक रमेश मिश्र का कहना है कि UP में BJP की वर्तमान स्थिति बहुत खराब है। इस स्थिति में 2027 में हमारी हालत और खराब हो जाएगी। मिश्रा कहते हैं, आज की तारीख में जो स्थिति है, जिस तरीके से पीडीए की बात चल रही है, समाजवादी पार्टी ने व्यापक भ्रामक स्थिति लोगों में पैदा कर रखी है। उस हिसाब से आज की तारीख में BJP की स्थिति अच्छी नहीं है। विधायक रमेश मिश्रा आगे कहते हैं कि स्थिति ठीक हो सकती है, उसके लिए केंद्र नेतृत्व को बड़े निर्णय लेने होंगे। कहीं न कहीं UP के चुनाव पर पूरी तरह से फोकस करना पड़ेगा। पार्टी के एक एक कार्यकर्ता और जनप्रतिनिधि को मन से लगना पड़ेगा, तभी हम 2027 में सरकार बना सकते हैं। रमेश मिश्रा का कहना है कि अगर ऐसा नहीं होता है तो 2027 में सरकार बनती नहीं दिख रही है। केंद्र नेतृत्व से निवेदन है कि हम चाहते हैं, जनता चाहती है और पार्टी का कोर वोटर चाहता है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने। इसके लिए आपको बड़ा निर्णय लेना पड़ेगा। हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव में मिली करारी हार पर मंथन के बाद BJP अब दोबारा से उभरने के जतन में जुटी है। तीन दिन तक लखनऊ में डेरा जमाकर BJP के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष हार की वजह तलाश चुके हैं। cm yogi जनप्रतिनिधियों के साथ बातचीत कर विधानसभा स्तर पर रिपोर्ट ले रहे हैं। चौदह जुलाई को लखनऊ में BJP की प्रदेश कार्य समिति की बैठक है।
देखिए, आज का दिन एक ऐतिहासिक दिन है। श्री ओम बिरला जी ने आपातकाल के 50 वर्ष पूर्ण होने पर आपातकाल के विरोध में एक निंदा प्रस्ताव पारित किया है। मैं उनके इस प्रयास के लिए माननीय श्री बिरला जी का हृदय से अभिनंदन करता हूं। तत्कालीन congress नेतृत्व की सरकार ने श्रीमती इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में उस संविधान का गला घोंटने का कार्य किया था, जिस संविधान की शपथ लेकर के वह देश की प्रधानमंत्री बनी थी। congress भले ही चेहरे बदले हों, लेकिन आज उसका चरित्र आज भी वही अधिनायकवादी है, तानाशाही पूर्ण है। देखिए, आज का दिन एक ऐतिहासिक दिन है। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत की संसद में नवगठित संसद और नौ निर्वाचित लोकसभा के माननीय अध्यक्ष श्री ओम बिरला जी ने आपातकाल के 50 वर्ष पूर्ण होने पर आपातकाल के विरोध में एक निंदा प्रस्ताव पारित किया है। मैं उनके इस प्रयास के लिए माननीय श्री बिरला जी का हृदय से अभिनंदन करता हूं। उन्हें अंतःकरण से धन्यवाद देते हुए सभी नवनिर्वाचित माननीय संसद, सांसद, संसद सदस्यों को अपनी हृदय से बधाई भी देता हूं और इस प्रस्ताव के लिए आभार भी व्यक्त करता हूं। हम सब जानते हैं कि 25 जून 1975 मध्यरात्रि में तत्कालीन congress नेतृत्व की सरकार ने श्रीमती इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में उस संविधान का गला घोंटने का कार्य किया था, जिस संविधान की शपथ लेकर के वह देश की प्रधानमंत्री बनी थी। यह न केवल संविधान का गला घोंटने का उनकी प्रयास, कुत्सित प्रयास थे, बल्कि एक प्रकार से लोकतंत्र की हत्या करने का प्रयास था। 50 वर्ष बीतने के उपरांत congress के इस काले कारनामों को जनता तक पहुंचाना आवश्यक है। आज भारत की संसद ने वही कार्य किया है, क्योंकि congress के का वर्तमान नेतृत्व जिस तरीके से देश की जनता को गुमराह कर रहा था, संविधान के नाम पर, आरक्षण समाप्त करने के नाम पर, इसके लिए उनके काले कारनामों से देश की जनता को अवगत कराना अत्यंत आवश्यक है। और आज भारत की संसद ने वही ऐतिहासिक कार्य किया है। congress भले ही चेहरे बदले हों, लेकिन आज उसका चरित्र आज भी वही अधिनायकवादी है, तानाशाही पूर्ण है। लोकतांत्रिक मूल्यों और संवैधानिक संस्थाओं पर आज भी उसका विश्वास नहीं है और इसीलिए भारत की हर संवैधानिक संस्था को कटघरे में खड़ा करना, भारत के बाहर जाकर के भारत के लोकतंत्र पर, भारत की चुनाव की प्रक्रिया पर प्रश्न खड़ा करना इनकी फितरत बन चुकी है। कौन नहीं जानता है कि congress ने संविधान लागू होने से लेकर के 2014 तक 75 बार भारत के संविधान में संशोधन किए। कौन नहीं जानता है कि अनुच्छेद 356 का दुरुपयोग करते हुए 90 बार congress ने विभिन्न राज्यों की सरकारों को, लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकारों को बर्खास्त करने का काम किया था। कौन नहीं जानता है कि अपने राजनीतिक स्वार्थों के लिए congress ने देश की अखंडता के साथ खिलवाड़ किया और congress के इन काले कारनामों की एक लंबी फेहरिस्त में आपातकाल भी आता है। आपातकाल की उस काला काली घटा को वर्तमान पीढ़ी को अवगत कराने के लिए आज देश की संसद ने एक ऐतिहासिक निर्णय लेकर के यह निंदा प्रस्ताव पारित किया है। ये सचमुच एक अभिनंदनीय प्रयास है, वर्तमान पीढ़ी को बताने का प्रयास है। मैं नवगठित संसद और नवनिर्वाचित लोकसभा के माननीय अध्यक्ष श्री ओम बिरला जी का इस साहसिक कदम के लिए हृदय से अभिनंदन करता हूं। सभी नवनिर्वाचित माननीय संसद सदस्यों को हृदय से बधाई देता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि वर्तमान पीढ़ी को हमारी देश की संसद इसी प्रकार से इतिहास के अलग-अलग कालखंड में देश के साथ किन लोगों ने किस प्रकार का व्यवहार किया है, इससे अवगत कराने का कार्य अगर भारत की संसद करेगी तो भारत की वर्तमान पीढ़ी न केवल उनके प्रति कृतज्ञ होगी बल्कि उनका मार्गदर्शन प्राप्त करते हुए एक नए भारत के निर्माण में अपना योगदान दे पाएगी।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको।